देश में बढ़ रही बेरोजगारी और उससे युवाओं की आत्मात्या से ध्याम भचकाने के लिए मुदी सरकार हम उच्छे 370 CEA और NRC जैसे मुद्धों को उच्छाल रही है साथी साथ श्री चोहाँ ने मुदी सरकार को गेरते हुए कहा कि मुदी सरकार ने हर साल 2 करोड नौकरिया देने का वादा किया था लेकिन उसके विप्रीत अब तक लगपक 3 करोड 64 लाक नौकरिया युवाओं से च्छीन ली गई है चोहान का कहना है कि देश के युवाओं को CAA और NRC की जरूरत नहीं है बलकि रोज़गार की जरूरत है सरकार कुन रूप से विफर रही और विफलता समारग बनकर रह गई है राश्टी रोज़गार रजिस्टर जिसका साथ पाम NRU बनाने की मांग करते हुए एक अभियान की शुरुवात की है इसके तहर्ट मिष्ट काल के लिए हमें नंबर गारी किया है जो मैं अपनों को दूंगर काउपिक्सार में इसको लेकर रिवा कांग्रेश देश भर में युवाओं की अभियान चलाएगी इस अभियान को देश के सांथ सांथ हम जीले लेबल की जो पताधी गारी है मुदी सरकार अनुछे 370 एनासी जैसे मुद्दों को उछाल रही है देश में विरोजगारी 45 सालों में सबसे जादा है और मंदी का महुर रोजाना 368 महुतिया कर रहा है इसके बाद प्रधान मंदी नरेत्मों की विदेश में जाकर बूलते हैं कि सब चंगा सई जबकि हंकीकत में कुछ भी चंगा नहीं है बल्गी सब मंदा है देश में यह मंदी के बैस्वी कारण नहीं है यह जो देश में मंदी आई हुई है इसका कारण मोदी सरकार की गलग नीदिया है यह जो मंदी है यह मोदी सरकार त्वारा पैदा की गई है या मेडि इंडिया मंदी मोदी सरकार ने हर साल दो करण नौकरिया देने का वादा किया था लेकिन उसके बाद कोई भी आगना